Hey guys, तो अगर तुम लोगों ने इस वीडियो पे क्लिक कर रहे हैं, तो तुम लोगों को प्रॉबेबली अब तक ये तो पता होगा, कि कल मैंने एक वीडियो पोस्ट करी थी, जिसमें मैंने ये बताया था, कि मेरे चानल पे गडलेंग श्राइक आगी थी, दो दिन पहले मैंन ने हमारी बात सुन ली और शाड़े बार एक बचे के एराउंड ये वाली वीडियो वापस आ चुकी थी, यार मुझे समझ ने आ रहा था, मतलब ऐसा हो कैसे गया, कि यूट्यूब ने पहली बार हमारी बात सुन ली, like this has never happened and I don't think इसके बात कभी होगा भी, अब मैं बतात उसके बाद, मैं रात को साड़े नौ बजे जोकर मुवी देखने गया, बहुत अच्छी मुवी, मुवी एंजॉई करके मैं वापस घर आया, खुशी-खुशी घर आया, मेरे को इतना अच्छा लग रहा है, इतनी अच्छी मुवी, and जैसी मैं अपने घर के वाइफाई प फिर से हटा दी गई, yes, and इस बार मुझे, पहले मुझे बुरा लगा, इस बार मुझे बहुत डिस्गस्टिट फील हो रहा, अब मैं वजा तो तुम्हें क्यों, तो जब यूट्यूब ने पहले स्ट्राइक हटा दी थी, तब मैंने इंस्टाग्राम पे ये स्टोरी पोस् इति कुशी, thank you YouTube, thank you God, thank you dad, and thank you guys, जोने एक गंटे में इतने मेसेजिस कर दी है, भाई साब, ट्विटर पे इतने री ट्वीट हो है, and ट्विटर मैंने YouTube को thank you बोलते वे ये ट्वीट करा था, ते वीडियो आप, thanks everyone for the support, thank you YouTube इंडिया, भाई तुम लोगो ने एक वीडियो ह में कुछ गलत नहीं है है सबनेliches messages करेς request जा ली तुमने वीडियो देखी रिव्यू करी तुम्हें लगा कए Okay इसमें कुछ गलत नहीं है और तुमने वापस restore कर दी वीडियो लेकिन दस घंटे बाद फिर से किसी को बेठे-बेठे एकदम से दौरा पढ़ता है न DF इस वीडियो में गलत है ये वीडियो फिर मारो गाइड लाइन स्ट् cannabis करने वाले है यूठीउटूब यह वाला बंदा एक्सपोज वह वह वाला बंदा एक्सपोज वह वाला फ़लाना बंदा एक्सपोज ऐसी वीडियो खेर आग्सा до ऑस क्या यह वाल was पोल एक्सपोस्स करते रहते हैं आज मैं YouTube पे बैठके YouTube को एक्सपोस्स करने वाला हूँ अपनी मतलब जिस प्लाटफोर्म पे बैठा है तो उसको एक्सपोस्स कर रहा है हाश्टेग freedom of speech guys अब पता है वीडियो डिलीट होने का दुख नहीं होता दुख होता है उसके साथ जो guideline strike पढ़ती है क्योंकि तुमारे चानल पे तीन guideline strike पे तुमारा चानल खातम ठीक है एंड YouTube कभी भी मेरी कोई भी वीडियो रैंडमली देखता है और उसको लगता है इस पे हम guideline strike मारेंगे मुझे कभी कभार तो ऐसा लगता है YouTube इंडिया headquarters में एक बंदा बैठा हुआ है जो मेरी वीडियो बस upload होने की वेट करता है अप्लोड होती कहता है आई लाट रिकर इंसान ने नहीं वीडियो अप्लोड करी चलो strike मारते हैं तो ये बात है उस समाने की अब मैं तुम्हें बताता हूँ basically क्या होता है जब कोई एक brand market में आता है अपने आपको promote करने तो वो बहुत सारे YouTubers के साथ collaborate करता है suppose let's say iPhone तो iPhone वाले कल को decide करते हैं कि वो YouTube पे अपने phone की promotion करना चाहते हैं तो वो क्या करेंगे बड़े से लेके छोटे Creators तक सबके साथ collaborate करेंगे बड़े Creators में हो गए हमारे बीबी की वाइन हो गए हर्ष बेनिवाल, अमित बढ़ाना अशीष चंचलानी इन सबके साथ भी collab करेंगे और फिर छोटे YouTubers हमारे जैसे YouTubers सब्सक्राइबर्स वाइस कह रहा हूँ, मैं छोटे YouTubers हम सबके साथ collaborate करेंगे तो एक साल पहले ऐसी एक brand market में है जिसका नाम था मैं बोलूँगा नाम तो भी शायद में पर पंगे पड़ सकते हैं बड़ कोई नहीं मैं फिर भी बोलूँगा Snapchat एक ऐसी एप है जो YouTube guidelines को violate करती है क्यों क्योंकि Snapchat आपको आप मैं बोलूँगा तो फिर से पर तुम लोगों तो अब तक तो पता चली चुका है यह क्या करता है वीडियो जो की YouTube guidelines के खिलाफ है नहीं करना चाहिए अच्छा message दे रहा हूं मैं नहीं करनी चाहिए ऐसे काम नहीं करने चाहिए लेकिन Snapchat आया एंड उसने मेरे साथ भी collaborate करा एंड उसने कुछ बड़े-बड़े YouTubers के साथ भी collab करा फॉर एक्जामपल अमित भड़ाना के साथ भी collaborate करा एंड हर्ष बेनिवाल के साथ भी collaborate करा तो उसके बाद मेरी वीडियो पे एक दिन में उसक थोड़ा कम व्यूज आते थे तब एक दिन में मेरे आये थे दो लाख व्यूज और नेक्स दे जब वीडियो को अप्लोड कियोए एक दिन हो गया मुझे पता ही नहीं था कि यह पित्ती बुरी है यह वो जिसने मेरे को एड दिलवाई थी उस बंदे से भी मैंने बात करनी बंद कर दी तेरी वजाए से मेरे चानल पर स्ट्राइक आगई यह वो मैं बहुत बहुत अपसेट था लेकिन फिर मैं क्या देखता हूँ जो मेरे से बड़ा यूट्यूबर है लेक सब्सक्राइबर में अल्मूस्ट दस मिलियन से भी उपर था उस वक्त मेरे क्याल से दस मिलियन हो गए थे उनके अमेद भडाना जी उनकी वीडियो में भी उन्होंने स्नाप्ट की प्रोमोशन कर रखी है उनकी वीडियो थी चैनल पर बने भी सिखाता हूं देखो यह सने इसमें क्या है कोई भी यूट्यूब की वीडियो चलता लौट देखो तो इनोंने अपनी वीडियो में स्नाप्ट की प्रोमोशन करी आद इनोंने भी वही चीज बोली जो मैंने बोली थी लेकिन इनकी वीडियो पर गाडल से तब तो और भी जादा चोटा था तो मेरी वीडियो के स्ट्राइक आ गई लेकिन इनकी वीडियो वास ओके फॉर्ड़ कम्यूनिटी इनकी वीडियो गाइडलाइन्स नहीं वाइलेट करती थी लेकिन यह तो सिरफ एक एग्जामपल है इसके बाद मेरे परसनल फेवरेट ह आप HD में देख सकते हों और बड़ा सही है दिखाना एक बार ये वीडियो भी तक इनके चानल पर ये भी गाइडलाइन को वाइलेट नहीं करती क्योंकि इस बिग यूट्यूबर और उस वक्तों और वी जादा स्मॉल था तो मेरी वीडियो वाइलेट करती है गाइडलाइ डोनों का ही मैं फान हूँ और इनकी तो कोई गलती भी नहीं है इनको तो पता भी नहीं होंगा कि वूडियो वाइलेट करती है गाइडलाइनस लेकिन यूट्यूब लिए बैठ हई हो किसी एक बंदे ने हम तीनों की वीडियो देखे होगी और मेरी वीडियो बीडियो उ मेरी ex-girlfriend तो नहीं बेठी YouTube इंडिया में बदला ले रही है लेकिन वो तो ही नहीं इंडिया में नहीं बड़ी community में मैं ही मिलता हूँ specifically target करने के लिए अभी जोक वाले लेवल पर पहुच चुका हूँ मैं पहले मेरे को लगता था क्यार कि उत्ता बुरा हो रहा है मेरे साथ अब मुझे seriously हसी आती है एक जोकर का बहुत साइड है लोग था ये बिग गया YouTube अब इसमें कुछ नहीं है सारे मिल के हमको पागल बना रहे है मेरे को seriously नहीं समझ आता मैंने सच में क्या मैंने YouTube के क्या पैसे खा रखे है या मैंने उसकी YouTube वालों की बेटी पटा रखी है एक इंजीनियर जो अपनी इंजीनियरिंग की नौकरी जो उसको मिली उसको छोड़के YouTube को अपना फुल टाइम करियर बनाना चाहता है लेकिन YouTube वाले भी लाइक जीने नहीं दूंगा और यह सिर्फ मेरे साथ नहीं है कल मैंने जो कमेंट्स आयना वीडियो में बहुत कमेंट्स पड़े ऐसा बहुत सारी YouTubers के साथ है बहुत सारे लाइक सीरियसली उनके कुछ स्पेसिपिकली 5, 10, 15 क्रेटर्स है जिनको उनसे प्यार है बाकी सब क्रेटर्स दोट इवन मैटर फ अब तो आप तो इंप्रिटिशोर अब अपवापस नहीं आ वाली ये वीडियो देखने के बाद तो यूट्यू वाले बी लाइक स्की वीटी हटाओ अपस अब तो बिल्कुल याने वाली वो वीडियो चैनल पर बापस चैनल पर गाड़े और अरख है मैंने ट्टर पे इ या फिर Instagram पे YouTube India Team YouTube. इन दोनों को tag करके और मुझ को tag करके, Just ask one thing, बस एक चीज़ पूछ लो, Why strike triggered इंसान? And stop bullying triggered इंसान. साथा कुछ भी बोल सकते हो. And हाँ, एक चीज़ मैं बोलना भूल गया. कल की वीडियो के मैंने comments पड़े यार, जो तुम लोगों ने support किया है. I am seriously humble. इत्ता ज्यादा, इत्ता ज्यादा प्यार, इत्ती ज्यादा support. वैसे, रोता रोता नहीं हो, और अभी मिनी रोगा, चला, okay, bye.